WhatsApp से किसी की फोटो को लेना और फिर उसका गलत इस्तेमाल करना बेहद ही आसान होता जा रहा है। ऐसे में WhatsApp ने एक नया फीचर लाने का ऐलान किया है, जिसे किसी की फोटो को उसकी बिना परमिशन के हासिल करना मुश्किल हो जाएगा। नमस्कार, स्वागत है आपका Citizen Post में, मैं हूं Minu Verma. WhatsApp की ओर से एक नया फीचर रोल आउट किया जा रहा है। दरअसल पिछले लंबे वक्त से एक शिकायत मिल रही थी कि कुछ WhatsApp यूजर्स लोगों की प्रोफाइल पिक्चर का स्क्रीनशॉट ले लेते हैं और फिर उसे अपने हिसाब से बिना यूजर के परमिशन के यूज़ कर लेते हैं। इसी परेशानी का हल निकालने के लिए WhatsApp ने एक खास फीचर पेश किया है। अब जो किसी की प्रोफाइल पिक का स्क्रीनशॉट इतनी आसानी से नहीं लेने देगा। बता दें कि WhatsApp की ओर से फिलहाल इस फीचर को iOS user के लिए उपलब्ध कराया जा रहा है। whatsapp update को ट्रैक करने वाली वेबसाइट यानी WhatsApp बेटा इन्फो की माने तो नए फीचर के रोल आउट होने पर अगर कोई आपके प्रोफाइल पिक्चर का स्क्रीनशॉट लेना चाहेगा तो आपके पास एक नोटिफिकेशन आएगा कि कौन आपकी प्रोफाइल फ़ोटो का स्क्रीनशॉट लेना चाहता है। इस तरह जब आपको पता चल जाएगा तो आप उस व्यक्ति को ब्लॉक कर सकते हैं। साथ ही प्रोफाइल फ़ोटो सभी यूजर्स को न दिखे, इसके लिए भी सेटिंग में जाकर आप बदलाव कर सकते हैं। बता दें कि कंपनी का कहना है कि WhatsApp का नया फीचर सिक्योरिटी के लिहाजे से बेहद ही कारगर है, साथ ही आपकी फ़ोटो के गलत इस्तेमाल को रोकेगा। बता दें कि फ़िलहाल यह फीचर डेवलपमेंट फेज में है। हालांकि अभी भी चिंता बनी हुई है क्योंकि स्क्रीनशॉट लेने पर ब्लॉक करने के बावजूद भी कोई दूसरे फ़ोन से आपकी फ़ोटो क्लिक कर सकता है। इस तरह से भी फ़ोटो का Missuse तो हो ही सकता है, जिसे लेकर शायद WhatsApp को काम करने की ज़रूरत होगी, लेकिन आपको भी सतर्क रहने की उतनी ही ज़रूरत है। तो अपना और अपनों का ख्याल रखें। देश और दुनिया की तमाम ऐसी ही खबरों से अपडेटेड रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। पसंद आया हो वीडियो तो लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय देना बिल्कुल ना भूलें। शुक्रिया।